Hello guys, welcome to our YouTube channel study with aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आई हूँ। तो देखिए, आपके आगामी उत्तराखंड पुलिस के एग्ज़ाम के रिगार्डिंग आज मैं आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट टेस्ट लेके आई हूँ। तो देखिए, आज के इस टेस्ट में आप सभी को 33 क्वेश्चन दिए जाएँगे और आपको हर क्वेश्चन का राइट आंसर लगाना है। आप सभी को अपना राइट आंसर लगाने के लिए थोड़ा सा टाइम दिया जाएगा और कमेंट सेक्शन में आपको अपना राइट आंसर लगाकर बताना है। देखिए, ये जो टेस्ट है ये काफ़ी महत्वपूर्ण टेस्ट है आपके आगामी उत्तराखंड पुलिस के एग्ज़ाम के लिए और इस टेस्ट में आप सभी को इम्पोर्टेंट और यूनिक क्वेश्चन प्रोवाइड कराए जा रहे हैं और कुछ क्वेश्चन आपको एकदम नए इस टेस्ट में देखने को मिलेंगे। तो आप सभी लोग हमारे इस टेस्ट में स्टार्टिंग से लेकर एंड तक बने रहें। तो चलिए आज के इस टेस्ट को हम स्टार्ट कर लेते हैं। स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुँच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। अराउंड 6.7 के यहाँ पे ग्रुप मेंबर्स हो चुके हैं। सुबह 10 बजे और शाम 8 बजे यहाँ पे क्विज़ का आयोजन भी कराया जाता है। इसके अलावा अदर इंपॉर्टेंट अपडेट्स पीडीएफ्स यहीं पे शेयर की जाती हैं। लिंक आपको उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बढ़ते हैं आज की वीडियो की ओर। इस टेस्ट का पहला क्वेश्चन है, परमार शासकों को शाह की उपाधि किसके द्वारा दी गई? देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप सभी लोग आंसर लगाएँ, थोड़ा सा आप सभी को टाइम दिया जाएगा आपका अपना राइट आंसर लगाने के लिए। तो जल्दी से आप सभी लोग कमेंट सेक्शन में इस क्वेश्चन का राइट आंसर लगाकर बताएँ। तो देखिए, परमार शासकों को शाह की उपाधि किसके द्वारा दी गई थी? ऐसा माना जाता है कि लोधियों द्वारा इन्हें शाह की उपाधि दी गई थी। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। और परमार शासकों में शाह की उपाधि सबसे पहले धारण करने वाले जो शासक थे वो कौन थे? बलभद्र शाह थे। तो ये ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है आपका, गंधुर शब्द का संबंध है।
देखिए गंधुर जो शब्द है इसका संबंध है किस जनजाति से? थारू जनजाति से। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पंवार वंश की हिमालयी शाखा का मूल राजा कौन था? तो देखिए परमार वंश की हिमालयी शाखा का जो मूल राजा था ये कौन था? कनकपाल थे। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है आप सभी लोगों के लिए, पंवार वंश के किस शासक ने राजधानी श्रीनगर से परिवर्तित कर टिहरी में स्थापित की थी? तो देखिए पंवार वंश के ये कौन से शासक थे? ये थे सुदर्शन शाह, जिन्होंने अपनी जो राजधानी है वो श्रीनगर से परिवर्तित कर कहाँ पर स्थापित करी थी? टिहरी में स्थापित की थी। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखें, अगला क्वेश्चन है 14 मई 1804 ईस्वी को देहरादून के खुड़बुड़ा मैदान में गोरखाओं से हुए निर्णायक युद्ध में कौन वीरगति को प्राप्त हो गया? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है प्रद्युम्न शाह। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, रा-, आधा राज्य अंग्रेजी कब्जे में जाने के बाद गढ़वाल नरेश सुदर्शन शाह ने अपनी राजधानी श्रीनगर से हटाकर कहाँ स्थापित की? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है आपका ऑप्शन ए टिहरी में। आधा राज्य अंग्रेजी कब्जे में जाने के बाद गढ़वाल नरेश सुदर्शन शाह ने अपनी राजधानी श्रीनगर से कहाँ स्थापित की थी? टिहरी में स्थापित की। अगला क्वेश्चन देखें, अगला क्वेश्चन है सुदर्शन शाह की मांग पर किस गवर्नर जनरल ने अक्टूबर 1814 में गोरखों के विरुद्ध अंग्रेजी सेना भेज दी?
तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका लॉर्ड हेस्टिंग्स। सुदर्शन शाह की मांग पर लॉर्ड हेस्टिंग्स ने अक्टूबर अठारह सौ चार चौदह ईस्वी में गोरखों के विरुद्ध अंग्रेजी सेना भेज दी थी। अगला क्वेश्चन है, अल्मोड़ा शहर के मध्य में स्थित मल्ला महल किले का निर्माण किस चंद शासक ने कराया था? तो देखें, अल्मोड़ा शहर के मध्य में स्थित है मल्ला महल किला, जिसका निर्माण किसने करवाया था? रुद्रचंद ने। करेक्ट कर लीजिएगा, यहाँ पर ऑप्शन में नहीं दिया है। रुद्रचंद ने इस महल का निर्माण, मल्ला महल का, इस किले का निर्माण कराया था। मल्ला महल जिसका नाम है, तो इस किले का निर्माण किसने? राजा रुद्रचंद ने करवाया था। अगला क्वेश्चन है, कनकपाल द्वारा कब चांदपुरगढ़, जो कि कहाँ पर लोकेटेड है, चमोली में स्थित है, में परमार वंश की नींव पड़ी थी? देखिए, चांदपुरगढ़ में परमार वंश की नींव पड़ी थी आठ सौ अट्ठासी ईस्वी में। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला देखें, कुमाऊं में ग्राम प्रधान की नियुक्ति और भूमि निर्धारण प्रणाली शुरू की गई। देखिए, कुमाऊं में ग्राम प्रधान की नियुक्ति और भूमि निर्धारण प्रणाली शुरू की गई चंद राजाओं के द्वारा। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, सुदर्शन शाह का शासनकाल था कब से लेकर कब तक? सुदर्शन शाह का शासनकाल था, ये बताना है आपको।
तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है 1815 से लेकर अठारह सौ उनसठ ईस्वी तक। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखें, अगला क्वेश्चन है आप सभी लोगों के लिए, अठारह सौ अट्ठानबे ईस्वी में अंग्रेजों ने सी एस आई की उपाधि दी थी। तो देखिए अठारह सौ अट्ठानबे ईस्वी में अंग्रेजों ने सी एस आई की उपाधि दी थी किसको? सर कीर्ति शाह को। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, टिहरी में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत की। टिहरी में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत की थी प्रताप शाह ने। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, उत्तरांचल का बारदोली किस स्थान या स्थल को कहा गया था? तो उत्तरांचल का बारदोली किस स्थल को, इसका राइट आंसर हो जाएगा सल्ट को कहा गया है। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है आप सभी लोगों के लिए, रवाई कांड कहाँ हुआ था? आप सभी को आंसर करके बताना है, थोड़ा सा टाइम आपको दिया जा रहा है, उसमें आपको अपना राइट आंसर लगाना है। रवाई कांड कहाँ हुआ था? देखिए रवाई कांड हुआ था कहाँ पर? तिलाड़ी में। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, किसने महात्मा गांधी जी के साथ दांडी यात्रा में भाग लिया था?
तो महात्मा गांधी जी के साथ दांडी यात्रा में भाग लेने वाले थे भैरव दत्त जोशी। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आप सभी को आज का ये टेस्ट पसंद आ रहा है तो लाइक कर लीजिए। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग जरूर सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा आप सभी को इस टेस्ट को शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ, अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में। और हाँ, आप सभी को 33 क्वेश्चन आज के इस टेस्ट में प्रोवाइड कराए जा रहे हैं, तो आप सभी लोग अपना स्कोर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं आप कितना स्कोर कर रहे हैं आज के इस टेस्ट में। और साथ ही साथ आप सभी को रात को 8 बजे स्पेशल जो मॉक सीरीज़ है वो प्रोवाइड कराई जा रही है, तो आप सभी लोग रात को 8 बजे वाली क्लास जो है वो भी फॉलो कर सकते हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण वो क्लास है आपके आगामी उत्तराखंड पुलिस के एग्ज़ाम के लिए। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है आप सभी लोगों के लिए, गढ़केशी के नाम से प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी थे। तो देखिए गढ़केशी नाम से प्रसिद्ध जो स्वतंत्रता सेनानी थे वो कौन थे? अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा, यानी कि ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत के स्वतंत्र होने के समय गढ़वाल का राजा कौन था? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है मानवेंद्र शाह। भारत के स्वतंत्रता के समय गढ़वाल का राजा कौन था? मानवेंद्र शाह था। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला देखिए, सरला बहन का मूल नाम क्या था? तो देखिए कैथरीन हेलीमन इनका मूल नाम था सरला बहन का। और सरला बहन नाम इन्हें किसने दिया था? गांधी जी ने इन्हें सरला बहन नाम दिया था। अगला क्वेश्चन है, नागराज देवता मेला कहाँ लगता है? देखिए नागराज देवता मेला लगता है आपके कहाँ पर? उत्तरकाशी में। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखें, डोला पालकी आंदोलन संबंधित था।
डोला पालकी आंदोलन संबंधित था शिल्पकारों से। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखें, गौरा महोत्सव किस जनजाति द्वारा मनाया जाता है? तो यहाँ पे तो राइट लगा रखा है, देखिए राजी जनजाति द्वारा मनाया जाने वाला ये उत्सव है गौरा महोत्सव। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड क्रांति दल के किस सदस्य ने अप्रैल 1987 में संसद में पत्र बम फेंका था? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है त्रिवेंद्र पंवार। उत्तराखंड क्रांति दल के ये सदस्य थे त्रिवेंद्र पंवार, जिन्होंने अप्रैल उन्नीस सौ सतासी में संसद में पत्र बम फेंका था। अगला क्वेश्चन देखें, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान गांधी जी किस स्थान पर बहुत दिनों तक रुके थे? तो देखिए भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान गांधी जी जो थे ये कौसानी में बहुत दिनों तक रुके थे। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है आप सभी लोगों के लिए, खोला ग्लेशियर स्थित है कहाँ पर, किस जनपद में स्थित है खोला ग्लेशियर, ये आपको बताना है। देखिए खोला ग्लेशियर है आपके कहाँ पर, पिथौरागढ़ में। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण ये टेस्ट रहता है आपके आगामी उत्तराखंड पुलिस के एग्जाम के लिए, और कुछ टेस्ट, आ, कुछ क्वेश्चन इसमें आपको बहुत ही यूनिक और इम्पोर्टेंट मिलेंगे। और साथ ही साथ आप सभी लोग इस टेस्ट को डेली बेसिस पर फॉलो कर सकते हैं और अपनी स्टडी को आप जज कर सकते हैं किस तरीके की आपकी तैयारी चल रही है आगामी उत्तराखंड पुलिस के एग्ज़ाम के लिए। और साथ ही साथ बहुत सारे लोग यहाँ पर इस टेस्ट को फॉलो कर रहे हैं, आप सभी को पता चलते रहेगा कि, अ, कौन लोग कितनी तैयारी कर रहे हैं। तो आप सभी लोगों को डेली सुबह 10 बजे इस टेस्ट को फॉलो कर लेना है Study with Aim पर।
विजिट करके जिन लोगों ने अभी भी Study with Aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। अगला क्वेश्चन है, किस वर्ष में उत्तराखंड क्रांति दल का जो विभाजन हुआ था वो हो गया था? उत्तराखंड क्रांति दल का जो विभाजन हुआ था वो कब हुआ था और दल की जो बागडोर थी ये युवा नेता काशी सिंह ऐरी के हाथ में आ गई थी। तो जल्दी से आपको इसका आंसर करके बताना है। आप सभी लोग कमेंट सेक्शन में अपना आंसर लगाएं, किस वर्ष में उत्तराखंड क्रांति दल का विभाजन हो गया था और दल की जो बागडोर है ये युवा नेता काशी सिंह ऐरी के हाथ में आ गई थी। तो जो लोग क्लासेस फॉलो कर रहे हैं उनको तो ये आंसर आ ही गया होगा। आप सभी को जो आठ बजे वाली क्लास चलती है ना उनमें बताया जाता है टॉपिक वाइज, वहाँ पे आपके जो क्लास चलती है तो वहाँ पे आपको मैं बताती हूँ क्वेश्चन से रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट पॉइंट होते हैं वो वहाँ पे आपको बताए जाते हैं। तो उसमें आपको मैंने बताया था कि यूकेडी जो है यानी कि उत्तराखंड क्रांति दल, उसका विभाजन कब हुआ था। तो देखिए यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा 1987। किस वर्ष? 1987 में, वर्ष उन्नीस सौ सतासी में उत्तराखंड क्रांति दल का विभाजन हो गया और दल की जो बागडोर है ये युवा नेता काशी सिंह ऐरी के हाथ में आ गई थी। अगला क्वेश्चन है, द्रौपदी का डांडा स्थित है। देखिए द्रौपदी का डांडा स्थित है कहाँ पर? उत्तरकाशी में। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, आप सभी लोग कमेंट करके बताएं आपको ये टेस्ट कैसा लगता है, आपको डेली प्रोवाइड कराया जा रहा है, आपको कैसा लग रहा है ये टेस्ट, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगला देखिए, उत्तराखंड में डोलापाल के आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। डोलापाल की जो आंदोलन है इसके प्रवर्तक थे जयानंद भारती। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखें, महात्मा गांधी ने अनासक्ति योग टीका कहाँ लिखी? ये भी आपका महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये भी आयोग के द्वारा पूछा गया है किसी पेपर में, मेरे को याद तो नहीं है लेकिन ये क्वेश्चन पूछा गया है, इतना याद आ रहा है, तो आपको बताना है इसका आंसर और अगले एग्जाम के लिए भी इस क्वेश्चन को जरूर ध्यान में रखें।
तो देखिए महात्मा गांधी जी ने अनासक्ति योग टीका कहाँ पर? कौसानी में लिखी थी। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, सुमेरु गुफा कहाँ पर स्थित है? देखिए सुमेरु गुफा स्थित है आपके कहाँ पर? पिथौरागढ़ में। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आप सभी लोगों के लिए, दांडी यात्रा के दौरान, दांडी जो यात्रा थी तो उस यात्रा के दौरान उत्तराखंड से शामिल सदस्य थे। देखिए दांडी यात्रा के दौरान उत्तराखंड से शामिल जो सदस्य थे वो कौन थे? ज्योतिराम कांडपाल थे। इसके अलावा भैरव दत्त जोशी और गोरख गोरखा वीर खड़क बहादुर सभी थे। तो ये सभी ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, हिल रेजिमेंट की स्थापना हेनरी रैमजे ने कब की थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो देखें हिल जो रेजिमेंट है इसकी स्थापना किसने की थी? हेनरी रैमजे ने की थी, इसको ध्यान रखें। और कब इसकी स्थापना की गई? इसका राइट आंसर हो जाएगा 1858, अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी में हिल रेजिमेंट की स्थापना हेनरी रैमजे द्वारा की गई थी। और लास्ट क्वेश्चन है आज के इस टेस्ट का, चंद शासन के काल में आठ कर क्या था? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी आपका, तो इसका आंसर लगाएं आप जल्दी से। देखिए चंद शासन काल में आठ कर की अगर हम बात करें तो ये लड़ाई संबंधी कर था। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो ओके गाइज, आज के इस टेस्ट में इतना ही। I hope आप सभी को आज का ये टेस्ट पसंद आया होगा। अगर आप सभी को आज का ये टेस्ट पसंद आता है तो इस टेस्ट को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और रात को आठ बजे आपको क्लास प्रोवाइड कराई जाएगी। कौन सी क्लास मिलेगी वो आपको टेलीग्राम ग्रुप पर बता दिया जाएगा। आपको कमेंट करके वहाँ पे बता दिया जाएगा और कम्युनिटी बॉक्स में भी मैं डाल दूँगी कि रात को आठ बजे कौन सी क्लास आएगी। तो आप सभी लोग रात को आठ बजे वाली क्लास के लिए ज़रूर तैयार रहें। उत्तराखंड पुलिस के रिगार्डिंग ही वो क्लास होगी, तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्लास होती है जो कि आपको Study with Aim के द्वारा प्रोवाइड कराई जा रही है। तो चलिए गाइस, मिलते हैं एक नई इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।